Hello friends, welcome to VUSport match preview. और इस वीडियो में हम प्रीव्यू करेंगे the Conmebol World Cup Qualifiers match जो कि खेला जाएगा बिटवीन पेरू एंड वेनेजुएला के बीच में। फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम आपको बताएंगे बेस्ट फैंटेसी कॉम्बिनेशन और आपको देंगे कुछ इंपॉर्टेंट टिप्स और picks regarding players for small league and grand league point of view जो आपको आपकी टीम्स बनाने में हेल्प कर सकता है। इसके साथ ही फ्रेंड्स, हम आपको बताएंगे कुछ ऐसे प्लेयर्स के बारे में जो आपकी टीम के लिए डिफरेंशियल साबित हो सकते हैं। इसके साथ ही फ्रेंड्स, अगर आपको क्रिकेट की भी टीम्स देखनी है फुटबॉल के साथ तो आप VUSport App चेकआउट कर सकते हैं। VUSport App पर आप वी क्रेडिट्स का यूज़ करके टीम्स देख सकते हैं। आइए चलिए जानते हैं कि आप वी क्रेडिट्स का यूज़ करके कैसे टीम्स को अनलॉक कर सकते हैं in a very short video.
VUSport की ऐप पर फुटबॉल मैचेस की फैंटेसी 11 देखने के दो तरीके हैं। नंबर वन, होम पेज पर मैचेस पर क्लिक कीजिए। अपकमिंग में जिस फुटबॉल मैच का फैंटेसी 11 आपको देखना है उस पर क्लिक कीजिए। दोनों टीम्स की लाइनअप्स आने के बाद आपको दो प्लान्स दिखेंगे, view plans and unlock this match. अगर आपको इस मैच का फैंटेसी 11 देखना है तो आप पांच वी क्रेडिट्स यूज करके देख सकते हैं। ना सिर्फ फैंटेसी 11 बल्कि VUSport Football टिप्स भी आपको मिलेंगे सेम फाइव वी क्रेडिट्स पे। फैंटेसी प्रीव्यू वैसे भी फ्री है हर मैच के साथ। व्यू प्लान्स पर क्लिक करेंगे तो आप सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं which can be monthly, yearly और लाइफ टाइम। दूसरा तरीका है आप होम पेज पर डायरेक्टली फैंटेसी 11 पर क्लिक कीजिए एंड जिन मैचेस के लाइनअप्स आ गए हैं वो आपको अपकमिंग में दिख जाएंगे। जिस फुटबॉल मैच का फैंटेसी 11 देखना है उस पर क्लिक कीजिए, आपको फिर से दिखेंगे दो ऑप्शंस। आप पांच वी क्रेडिट्स यूज करके फैंटेसी 11 देख सकते हैं। वैसे भी आपके first five teams are on us. Come explore now.
तो फ्रेंड्स, अब आपने देख लिया है इन दिस वीडियो कि आप कैसे टीम्स को अनलॉक कर सकते हैं, तो go and check out now. अब फ्रेंड्स, हम लोग सीधे चलते हैं बेस्ट फैंटेसी कॉम्बिनेशन पर फॉर पेरू एंड वेनेजुएला। जैसा कि फ्रेंड्स आप देख सकते हैं कि हमने इसमें वेनेजुएला को काफ़ी बैक किया है। इसमें असल में फ्रेंड्स, इस Conmebol World Cup Qualifiers में जो वेनेजुएला है, they are very very highly motivated. वो लोग प्रॉपरली ट्राई कर रहे हैं कि वो अपने पहले वर्ल्ड कप के लिए क्वालिफाई कर जाएं इस बार। उनकी ये जनरेशन काफ़ी अच्छी आई है। अंडर सेवनटीन वर्ल्ड कप में भी उन्होंने अभी तक काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस दिया और इनके कई सारे प्लेयर्स फ्रॉम राफेल रोमो, इसके साथ ही जो इनके काफ़ी इंपॉर्टेंट प्लेयर्स हैं such as Darwin Machin, Yeferson Soteldo, Tomas Rincon etcetera, ये सारे प्लेयर्स यूरोप में खेलते हैं। यांजल हरेरा और काफ़ी अच्छे फॉर्म है। यांजल हेरेरा फॉर एग्जांपल जिरोना के लिए second highest goal scorer and assist provider हैं, काडिस से आए हैं, काफ़ी अच्छे फॉर्म में इस समय सारे प्लेयर्स चल रहे हैं एंड इसलिए हमें लगता है कि अवे फ्रॉम होम भी वेनेजुएला ये मैच जीतेगी। अगर हम फ्रेंड्स पेरू की बात करें तो लास्ट टाइम वो इंटर कॉन्फेडरेशन प्लेऑफ में हार गए थे अगेंस्ट ऑस्ट्रेलिया। उसके बाद से उनका फुटबॉल लिटरली फील्ड ऑफ, काफ़ी ज़्यादा स्ट्रगल्स हुए हैं उनको, बहुत ही अच्छा नहीं कर रहे हैं। एक्सपेक्टेशन थी कि अच्छा करेंगे इस मैच में।
In fact friends Peru CONMEBOL की अभी तक इकलौती टीम है जो पांच मैचेस के बाद एक भी गोल नहीं स्कोर किए, सात गोल इन्होंने कंसीड किए हैं। एंड अगर आज वो हार जाते हैं तो कॉनमेबोल जहां एक एक पॉइंट की काफ़ी वैल्यू होती है इनके आगे जाने के रास्ते, in fact inter confederation playoff तक जाने के भी रास्तों पर काफ़ी ज़्यादा असर पड़ेगा। सिर्फ पहला मैच इनका जो हुआ था वो उन्होंने ड्रॉ किया था। अगर फ्रेंड्स हम लोग अपने बेस्ट फैंटेसी कॉम्बिनेशन की बात करें तो हमने वेनेजुएला से गोंजालेस को लिया है, विलकर आंजल को लिया है और मिगेल आंजल नवारो को लिया है। हमने वाइस कैप्टनसी विलकर आंजल को दी है। फ्रेंड्स आप चाहें तो आप वाइस कैप्टनसी रोटेट भी कर सकते हैं, एंजल नवारो के बीच में भी दे सकते हैं। असल में फ्रेंड्स हम लोग ये बहुत ही हाई स्कोरिंग मैच नहीं एक्सपेक्ट कर रहे हैं। It could be one nil win for Venezuela या ये मैच ईजिली नील नील भी हो सकता है। अवे फ्रॉम होम पेरू वैसे भी थोड़ा सा डिफेंसिवली सेटअप होगी। I know वो होम पे अच्छा कर सकते हैं, बट वेनेजुएला के करंट फॉर्म को इग्नोर करना काफ़ी मुश्किल है। इसलिए हमने तीन डिफेंडर वेनेजुएला के लिए हैं, कॉर्जो और पेड्रो गरी से हमने लिया है गोलकीपर को। आप अपनी टीम में चाहें तो लुइस एडविनकुला को भी ले सकते हैं पेरू से, अगर आपको एक्स्ट्रा पेरूवियन डिफेंडर चाहिए। अगर आपको चाहिए तो वेनेजुएला से भी आप कोई प्लेयर ले सकते हैं, for example such as Rosales अगर खेलते हैं तो रोजालेस को कंसिडर कर सकते हैं। अगर इस मैच में वेनेजुएला के लिए यारियो ओसोरियो स्टार्ट करते हैं तो आप यारियो ओसोरियो को भी अपनी टीम में कंसिडर कर सकते हैं। बट हमें लगता है कि ये तीन आपके लिए स्टैंड आउट ऑप्शन होंगे फॉर योर फैंटेसी साइट्स। आप वेनेजुएलन गोलकीपर राफेल रो को भी कंसिडर कर सकते हैं, जो अभी तक के Conmebol World Cup Qualifiers में काफ़ी अच्छे लगे हैं। Is one of the best goalkeeper, consistently points दे रहे हैं। ये भी आपकी टीम के लिए इंपॉर्टेंट पिक बन सकते हैं। हम मिडफील्ड तक अगर चले तो मिडफील्ड में फ्रेंड्स हमने योशिमार यूटून को लिया है, इकलौते पेरूवियन प्लेयर जिन्होंने अभी तक अच्छा किया है पेरू के लिए। अटैकिंग पॉइंट्स आपको काफ़ी अच्छा देते हैं, डीप से प्ले मेक करते हैं। And same goes for Renato Tapia, Casemiro 2.0 कहा जाता है इन्हें साउथ अमेरिका में। डिफेंसिव मिडफील्डर है, अच्छे टैकलिंग इंटरसेप्शन के आपको पॉइंट दे सकते हैं। एंड पेरू जो कि गोल स्कोर करने में स्ट्रगल करती है, गोल्स कंसीड कर रही है इस बार, उसमें ये दो बहुत ही रिलायबल फैंटेसी एसेट्स हैं। वेनेजुएला की बात करें तो हमने येंजल हेरेरा को लिया है, जिन्होंने कि आप जानते हैं, हमने आपको बताया कि वो कितने अच्छे फॉर्म में चल रहे हैं इस समय, इस वजह इस वजह से उनको लेना काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाएगा आपकी टीम के लिए। इसके साथ ही फ्रेंड्स हमने होजे आंद्रेस मार्टिनेस को लिया है वेनेजुएला के लिए। ये फ्रेंड्स हमारे पंट पिक हैं, अगर आप चाहें तो इन्हें ड्रॉप करके कोई भी extra player such as Andy Polo अगर आप स्टार्ट करते हैं तो उन्हें कंसिडर कर सकते हैं। हालांकि उनका रिकॉर्ड बहुत ही अच्छा नहीं रहा है वेनेजु पेरू के लिए। अगर आप चाहें तो क्रिश्चियन कसेरस को कंसिडर कर सकते हैं, अगर आपको थोड़ा सा डिफेंसिव जाना है आप एक्स्ट्रा डिफेंडर भी ले सकते हैं इनकी जगह। अगर आप चाहें तो पेरू से पंट ले सकते हैं। पियरो क्विस्पे पे फ्रेंड्स आपको बता दें कि नॉटिंघम फॉरेस्ट इनमें इंटरेस्टेड है, काफ़ी हाईली रेटेड पेरूवियन यंगस्टर है, विंगर है एंड पेरू की काफ़ी ज़्यादा उम्मीदें इन पर बंधी होंगी। तो ये एक स्लॉट है फ्रेंड्स जहाँ पे आप टिंकर कर सकते हैं अपने ग्रैंड लीग कॉम्बिनेशंस में। अगर हम स्ट्राइकिंग सेक्शन से बात करें तो हमने येफरसन सोटेलो और डार्विन माचीस को लिया है। येफरसन सोटेलो को कैप्टनसी दी है, he was outstanding for Venezuela in the last game against Ecuador. इसके पहले फ्रेंड्स जब इन्होंने ब्राज़ील के साथ ड्रॉ निकाला था, पैराग्वे के साथ विन निकाली, तो उन सभी मैचेस में काफ़ी ज़्यादा इन्फ्लुएंशियल थे।
रन्स बनाते हैं, काफ़ी पेसी विंगर है, काफ़ी ट्रिकी विंगर है, अच्छे क्रॉसेस डालते हैं, चांस क्रिएशन नंबर्स देते हैं और असिस्ट पोटेंशियल बहुत अच्छा है। सैंटोस के लिए खेलते हैं, इसलिए आपकी टीम के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट पिक बन जाएंगे। इसके साथ ही हमने डार्विन माचिस को लिया जो इसमें कार्डीज़ में है, कार्डीज़ में खेलते हैं, बहुत ही अच्छे फॉर्म में चल रहे हैं ये भी। डार्विन माचिस आपकी टीम के लिए इंपॉर्टेंट पिक बन जाएंगे। अगर फ्रेंड्स आप चाहें तो अपनी टीम में सैलोमन रॉन्डन को भी ले सकते हैं। फ्रेंड्स सैलोमन रॉन्डन आपको पॉइंट्स नहीं देंगे अगर वो गोल नहीं स्कोर करते हैं, बट सिंस ये मेन मैन है वेनेजुएला के, फॉर्मर एवर्टन प्लेयर भी रह चुके हैं, तो ये पेनल्टीज़ पे रहेंगे, इसलिए इनका भी टीम में इंपॉर्टेंस बढ़ जाता है। बट हमें लगता है फ्रेंड्स कि अगर ये अच्छा नहीं करेंगे तो ये सब्सटीट्यूट हो सकते हैं forty to fifty five minutes के, फिफ्टी, फोर्टी फाइव, फिफ्टी मिनट्स के बाद, और इनकी जगह टीम में सर्जियो कॉर्डोवा जैसे प्लेयर आ सकते हैं जो कि एम एल एस में खेलते हैं, इसलिए हमने उनको रिस्क लेके अपनी टीम से ड्रॉप किया है। पेरू से अगर आपको कोई अटैकर कंसिडर करना है तो आप पाओलो गुरेरो या जियान लुका लापाडुला को कंसिडर कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स ये था हमारा best fantasy combination for the Conmebol World Cup qualifiers match between Peru and Venezuela. अगर आपको वीडियो पसंद आया होगा तो लाइक करिएगा। हम आपसे मिलेंगे फिर से अगले वीडियो में, तब तक के लिए all the very best for this match.